हाई एवर्वान वेल्कम बैट तो माई चानल सिंथी सिह राजपूत और मैं हूँ आपकी दोस्थ सिंथी आज मैं आपके साथ से और करूंगी मेरा पाँच मिनट स्क्लेयर रूटिन तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट तो चलिए सबसे पहले हम कर लेते हैं फेश वास इसके लिए हमने ले लिया है यह गुड़ वाइप का मलबेरी फेश वास यह ब्राइटनिंग फेश वास है और यह जेल फॉर्म में आता है जैसा कि आप देख सकते हो हम इसे कर लेते हैं अपने चेहरे पर अपलाई इसे अप मसाज यह एकनी पॉन स्किन के लिए तो सबसे ही बेस्ट है इसे मैं 7 और 8 मंथ से ट्राइब कर रहे हैं और यह बहुत ही अच्छा मेरे स्किन के लिए है यह नॉर्मल स्किन के लिए भी है और ड्राइ स्किन के लिए है तो आप इसे चाहो तो ट्राइब कर सकते हो यह बहु तो आफ्टर फेस्वास मैं अप्लाई करूंगे टूनर और टूनर करने से पहले मैं अपने चेहरे को कर लेती हूं पेज ड्राइ और ये मैंने अपने चेहरे को अपकर लिया है तो चलिए अब हम टूनर लगाते हैं कि मैंने ले लिया है गुडवाइब्स का रोजिफ टोनर अब इसे हम अपने फेस पे डाइरेक्टली अप्लाई करेंगे यह टोनर ऑल इसकें टाइप है और यदि आप यह टोनर नहीं अप्लाई करना चाहें तो आप कोई भी टोनर अप्लाई कर सकते हैं आप डावर का गुल टाइप है तो चलिए हमने टोनर को कर लिया है अप्लाई आव आते हैं नेक्स्ट स्टेप पर ठोल हमारा थूट स्टेप के लिए मैंने लिया लाकमी का पीछ मिल्क माशुराइजर इसके काफे हैं लाइट कर दो यह मेरे लिए काफी शो टेबल है यह मेरा स्किन कॉंबिनेशन स्कीन है और यह आल स्किन टाइप है यह आप मार्केट में कोई अच्छा मश्राइजर ढूंड रहे हैं तो यह आपके लिए बेस्ट आप्शन है इसे लगाना भी बहुत हीजिए और यह तू तो थरी सेक तो हमारे तो लास्ट बट नोट अडिलिस्ट मैं अप्लाइ करूंगी संस्क्रेम तो इसके लिए हमने ले लिया है यह लोटस का संस्क्रेम और यह मैं काफी पहले से अप्लाइ करते हूं इसको कड़ी मैं 7-8 एर पहले से अपलाई करें एपने फेस पर और ये बखुत ही अच्छा रहा मेरे स्कीन के लिए और मेरा स्कीन कॉंबिनेसान स्कीन है तो आप भी चाहें तो ले सकते हैं ये normal to dry स्कीन के लिए भी बहुत ही अच्छा है इसे हमने अपने face पर कर लिया है apply और यह काफी easily absorb हो जाता है जैसा कि आप देख सकते हो और अपने skin को hydrate रखें ज्यादा से ज्यादा पानी पिए यदि आपको मेरी वीडियो अच्छा लगा तो आप मुझे like करें और मेरे channel को subscribe करें thank you so much मिलते हैं फिर next वीडियो में आपके साथ हस्ते रहिए